हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Ayesha s kitchen. Friends, आज मैं बनाने वाले हूँ baigan ka bharta या baigan ka khatta Bangalore style में। देखिए, मेरे एक सब्सक्राइबर यास्मीन ताज जिनका नाम है, इन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि ये डालिए रेसिपी, तो मैं ये डाल रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद राइट साइड में जो बेल आइकन है इसे ज़रूर से प्रेस करिए और ये जो ऑल ऑप्शन है इसे ज़रूर से सेलेक्ट करिए ताकि हमारे वीडियोस नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहे।
चलिए चलते हैं incredience की ओर। incredience में हम यूज़ करेंगे ground nuts. इसे मैंने तवे पे भून लिया है और मैंने ज़ीरा लिया है, इसे भी तवे पे भून लिया है एंड थोड़े से khash khash लिए हैं मैंने, इसे भी भूना हुआ है एंड मैंने यहाँ पे लिए ही वाइट til, इसे भी भुना हुआ है और थोड़े से लहसुन। इन सारे चीज़ों को भूनने से जो है टेस्ट बहुत ही अच्छे से आएगा। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट देखिए, मैंने लिया है baigan, राउंड वाले जो ब्रिंजल आते हैं वो मैंने यूज़ किया है एंड मैंने थोड़े से Coriander leaves लिए हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट की ओर। ये देखिए, मैंने लिया है tomatoes. Tomatoes नियरली टेन tomatoes मैंने लिया है। ये हमारे हैं सूखे मसाले। सूखे मसालों में मैंने लिया है हल्दी, धनिया पाउडर, नमक और Chilly powder. ये देखिए हमारे तड़के का सामान, राई लिए है और थोड़ी से मैंने करिया पत्ता लिया है और oil भी लगेगा। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसीजर। प्रोसीजर जो है ये देखिए, इन सारे incredience को हमें कर लेना है ग्राइंड और tomatoes को हमें कर लेना है ग्राइंड, सेपरेटली करना है और एकदम से मोटा मोटा सा करना है, दरदरा सा करना है। तो पहले मैं इसमें डाल लेती हूँ सारे incredience और देखिए ऐसे दरदरा सा मैंने मोटा मोटा सा पीस लिया है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ लहसुन। लहसुन डालने के बाद फिर से इसे बस स्टार्ट स्टॉप करके दो तीन टाइम ऐसे करने के बाद देखिए ऐसा पाउडर बना के रख लेना है विदाउट पानी डाले हुए, पानी बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है। तो इसे कर, हम निकाल लेते हैं और Tomato प्योरे बना लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो भुट्टा मैंने बनाया रेडी है और हमारे Tomato प्यूरी भी रेडी है। तो चलिए बना लेते हैं। बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है पैन। पैन में हम पहले डाल लेते हैं oil. Oil मैंने वन कप oil यूज़ किया है। एक्चुअली baigan ka khatta या baigan ka bharta जो भी आप बोलते हैं, इसमें oil ज़्यादा डालने से आपकी ये जो करी है बहुत ही अच्छे से आती है, टेस्टी बनती है, तो इसीलिए oil इसमें ज़्यादा डाला जाता है। नेक्स्ट मैं थोड़ा oil गर्म होने के बाद इसमें डाल लेती हूँ राई। राई को हम चटपट होने देंगे। उसके बाद मैं इसमें दूसरा इंग्रेडिएंट डालूंगी। अगेन oil एक्चुअली ज़्यादा डालने का और एक मतलब जो है, आप करी ज़्यादा दिन तक रख के इसे खा सकते हैं, कुछ भी नहीं होगी आपकी करी।
तो ये हो गया। अब मैं डाल रही हूँ करिया पत्ता, इसको तड़का लगा लिया। अब मैं इसमें डाल लेती हूँ नेक्स्ट इंग्रेडिएंट। ये जो मैंने बुकटा बना के रख लिया था हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स का, ये मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ। इसे कर लेना है फ्राई नियरली वन और टू मिनट्स। तो जब तक आप वन और टू मिनट्स में इसे फ्राई करेंगे तो क्या होगा, आपका जो oil है अच्छे से सूख जाएगा। आप जैसे इसमें ground nut, til और आपने डाल लिया khash khash, इन सारे incredience oil को अच्छे से चूस लेगी। देखिए एकदम सूखा सूखा सा लगेगा फॉर सम टाइम। तो ये देखिए बन गया अच्छे से, ये फ्राई अप हो गया है। अब मैं इसमें डाल लेती हूँ हमारे सूखे मसाले जैसे Chilly powder, धनिया पाउडर, नमक और yellow powder. इन सारों को डाल के फिर से कर लेंगे फ्राई। इन सारे incredience को डालने के बाद आपको एकदम से आपका मसाला ब्राउनिश होने तक आपको फ्राई करना पड़ेगा, ताकि मसाले में से कच्ची बास रहती है वो भी चले जाए और मसाला से अच्छे से भून भी जाए। तो देखिए एकदम ब्राउनिश हो गया है। इस पॉइंट में अब हम डाल लेते हैं baigan. baigan के लिए देखिए मैंने बीच में से दो कट्स कर लिया है, सारा नहीं काटा है, बस बीच में दो कट्स कर लिए हैं। सारे baigan ऐसे ही डालेंगे, डाल के कर लेते हैं अभी मिक्स। देखिए मिक्सिंग जब आप करेंगे तो ध्यान रखिएगा कि आपके जो baigan के कट्स हैं इसमें भी अच्छे से मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए, मसाला इसमें अच्छे से भर जाए, ताकि अंदर जो baigan का आपका फीकापन रह जाता है baigan के भरते में वो ना रहे। तो इस इनको अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इसे रख लेते हैं ढक के फॉर सम टाइम कि ये जो है मिक्सअप भी हो जाए और baigan भी है जो मसाले को अच्छे से पकड़ ले। तो कर लेते हैं थोड़ा टाइम वेट। देखिए मैंने अभी नियरली फाइव मिनट्स तक इसे छोड़ दिया था। देखिए जो है मसाला सेट हो गया है, baigan में अच्छे से मिक्सअप हो गया है। इन दिस पॉइंट अब हम क्या करेंगे, इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड कर लेंगे। देखिए बहुत ही अच्छे से अभी बन गया है ये, जैसे आप देख रहे हैं। मैं इसमें अब डाल लेती हूँ Tomato प्योरे। Tomato प्योरे जो है लास्ट में डालना पड़ेगा, बिकॉज़ जो है करी में जैसे मैंने बोला था baigan में मसाले जो है अच्छे से पकड़ ले, इसके बाद ही लास्ट में आपको टमाटोज़ डालने होंगे। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था, आपका जो ये तेल है, आपने जो तेल डाला था वो बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है आपकी करी में। अब जैसे आपने टमाटोज़ डाल दिया है, आपकी जो करी है थोड़ा थोड़ा सा हल्की होने लगी है। इस टाइम में अगर आप देखेंगे थोड़े टाइम के बाद तो जैसे oil जो है अच्छे से निकल के रहेगा। तो ये देखिए इसको टमाटोज़ को डालने के बाद आपको Five to five five minutes आप पका लीजिए ताकि अगेन Tomato की कच्ची बास चले जाए, ताकि आप हाथ हिलाते रहे, ऊपर नीचे मसाले कर लें। इसके बाद इसे जो है ढक के रख दें। अगेन अगेन देखिए baigan को गलने के लिए आपको अब जैसे फाइव फाइव मिनट्स ईच जैसे हो गए हैं टेन मिनट्स, अगेन फाइव मिनट्स के बाद जब आप देखेंगे तो देखिए oil जैसे मैंने बोला था अच्छे से निकल गया है, सेपरेट हो गए हैं आपके मसाले के साथ। तो देखिए आपका जो है करी बनके एकदम तैयार है और बहुत ही टेस्टी वाली baigan ka khatta बनके तैयार हो गया है। जैसे मैंने आपको बोला था oil देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है, एकदम जैसे शाइनिंग शाइनिंग लग रहा है कैमरे में। तो ये बन गई हमारी करी। एट लास्ट अब हम इसमें डालेंगे coriander leaves. Coriander leaves actually last में डालने का एक ही मतलब है कि फ्रेगरेंस अच्छे से आता है। तो ये बन गई हमारी करी। अब मैं इसे कर लेती हूँ प्लेटिंग। तो देखिए कितनी प्यारी मज़ेदार लग रही है, ख़तरनाक कलर्स लग रहे हैं इसके। तो इसे मैं करने वाली हूँ टेस्ट, आप भी ज़रूर से बना के खाइएगा। तो कर लेते हैं प्लेटिंग अब इसमें। तो जैसे मैंने बोला था आप सबको, प्लीज़ अगर आप लोगों को कोई भी रेसिपीज़ चाहिए होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं ज़रूर से बना के डालूँगी। जैसे मैंने बोला था मेरे वन ऑफ द सब्सक्राइबर्स जिसका नाम है यास्मीन ताज, इन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की थी कमेंट बॉक्स में कि baigan ka bharta Bangalore style में बना के डालिए। तो दे लीजिए यास्मीन जी, मैंने बना लिया आपका baigan ka bharta, जैसे आपने बोला था मैंने आपकी रिक्वेस्ट पूरी की है। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि कैसा लगा, ज़रूर बना के खाइएगा, इसके बाद आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो देखिए ये थी आज की मेरी रेसिपी। अगर आप लोगों को हमारे रेसिपीज़ पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ like, share और subcribe करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।